हे गाइस, तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ छः ऐसी गाड़ियाँ जो कि एक छोटे परिवार के लिए बहुत ही अच्छी रहेंगी। इन गाड़ियों का जो पब्लिक रिस्पॉन्स है वो भी बहुत ही अच्छा है। इनमें आपको माइलेज अच्छा मिल जाता है, प्राइस भी आपको ठीक ठाक देखने को मिलता है और ये जो गाड़ियाँ हैं इनको आप सालों साल चला सकते हो। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है सुजुकी वैगनार। दोस्तों ये जो गाड़ी है इस कार की प्राइसिंग चालू होती है 5.54 लाख रुपीस एक्स शोरूम से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 8.50 लाख रुपीस एक्स शोरूम का देखने को मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और जो इलेक्ट्रिकल्स है वो भी अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत इस कार में नहीं आने वाली है। बात करें इंजन की तो इस कार में आपको दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं। पहला आपको मिलता है वन लीटर का पेट्रोल इंजन और दूसरा आपको मिल जाता है वन पॉइंट टू लीटर का पेट्रोल इंजन। दो इंजन आपको देखने को मिलते हैं, फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑप्शनल में आपको एक ए का ट्रांसमिशन भी इस कार में देखने को मिल जाता है। और देखा जाए तो अगर आपको सीएनजी लेना तो इस कार में आपको सीएनजी भी अवेलेबल कर दिया जाता है। बात करें इस कार के फीचर्स की अंदर इंटीरियर से तो आपको smart play touch screen system देखने को मिलता है, engine start stop button, steering mounted controls और यहाँ पर आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी इस कार में देखने को मिलता है। आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल तरीके से बैठकर राइड कर लोगे, आपको इस कार में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और अगर बात करें माइलेज की तो इस कार से आप अराउंड कम से कम 26 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी शानदार है। तो अगर आपका बजट कम है और आपको एक बढ़िया कार चाहिए जो कि लॉन्ग टर्म के लिए चले तो आप बिल्कुल सुजुकी वैगनार की तरफ जा सकते हो। नंबर टू पर आती है टाटा टियागो। ये जो गाड़ी ना दोस्तों ये हैचबैक सीरीज़ में सबसे ज़्यादा बिकती है, मतलब अच्छी खासी बिक जाती है क्योंकि इसकी जो बिल्ड क्वालिटी वो बहुत ही अच्छी है और लोगों को ये जो कार है ना ये बहुत ही ज़्यादा पसंद है क्योंकि इसमें पांच लोग आराम से बैठकर राइड कर लेते हैं और जो बूट स्पेस है वो भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है। 5.54 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम से ये गाड़ी चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको आठ लाख रुपए का एक्स शोरूम देखने को मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो ठीक ठाक है, डिसेंट सा ही लुक्स है और जो इलेक्ट्रिकल्स है वो भी आपको प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक इस कार में देखने को मिलते हैं। अगर बात करें इस कार के इंजन की तो इस कार में आपको एक इंजन मिलता है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 5 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन अवेलेबल कर दिया जाता है। बाकी यहाँ पर आपको एक सीएनजी का भी ऑप्शन मिल जाता है जो कि सिर्फ आपको मैनुअल ट्रांसमिशन में ही देखने को मिलता है। तो अगर आप वो लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो। कार के माइलेज की बात करें तो इस कार से आप अराउंड 22 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। इंटीरियर से बात करें तो इंटीरियर में आपको 7 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, एनालॉग मीटर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल्स आपको इस कार में मिलते हैं, dual front airbags, rear parking sensors, ABS with EBD, cornering stability control, ऐसे कुछ फीचर्स भी आपको इस कार में मिल जाते हैं। और आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल तरीके से बैठकर राइड कर लोगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। डैशबोर्ड की जो फिट एंड फिनिशिंग है वो भी एकदम ए वन क्वालिटी की है। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट कम है तो आप बिल्कुल इस कार की तरफ भी जा सकते हो।
नंबर थ्री पर आती है Hyundai i ten Nios। ये जो गाड़ी ना दोस्तों, इस कार का जो लुक्स है वो बहुत ही प्यारा है और आप पाँच लोग आराम से कंफर्टेबल तरीके से इस कार में बैठकर राइड कर सकते हो। प्राइस में भी ये कार सस्ती आती है और बहुत से लोग इस कार को पसंद करते हैं और ये अच्छी खासी हर महीने बिक जाती है, जिससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि इस कार को बहुत से लोग पसंद करते हैं। इस कार की प्राइसिंग की बात करें तो 5.73 लाख रुपीस एक्स शोरूम से ये गाड़ी चालू होती है और 8.51 लाख रुपीस का आपको इसका टॉप मॉडल मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और जो इलेक्ट्रिकल्स है वो बहुत ही अच्छे तरीके से परफॉर्म करते हैं। आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। अंदर आप पाँच लोग आराम से कंफर्टेबल तरीके से बैठकर राइड कर लोगे। आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, एनालॉग मीटर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और आपको और भी कुछ अच्छे फीचर्स इस कार में देखने को मिल जाते हैं इंटीरियर से। अगर बात करें इस कार के इंजन की तो आपको एक ही इंजन देखने को मिलता है जो कि है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन अवेलेबल कर दिया जाता है। और इसमें आपको एक सीएनजी का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो अगर आप वो लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो, उससे माइलेज में इफेक्ट पड़ जाएगा, आपको अच्छा खासा एवरेज ये कार निकाल कर दे देगी। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट कम है और आपको एक अच्छी माइलेज वाली कार चाहिए, क्योंकि इस कार से आप अराउंड 23 के एम पी एल तक माइलेज निकाल सकते हो, तो आप बिल्कुल Hyundai की आई टेन नियोस की तरफ भी जा सकते हो। नंबर फोर पर आती है टाटा पंच। ये जो गाड़ी है ना दोस्तों, ये अभी काफ़ी सुर्खियों में चल रही है और इस कार का जो पब्लिक रिस्पॉन्स है वो भी बहुत ही अच्छा है। हर महीने जो टाटा पंच है वो कम से कम 10 से बारह हज़ार बिक जाती है। तो देखा जाए तो पब्लिक रिस्पॉन्स इस कार का बहुत ही अच्छा है। सिक्स लाख रुपीज़ से ये गाड़ी चालू होती है और nine point four seven lakh rupees का इसका आपको टॉप मॉडल देखने को मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही बेहतरीन है, छोटी सी कार है और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्म करते हैं। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन देखने को मिलता है जो कि है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन। इसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन अवेलेबल कर दिया जाता है। यहाँ पर बात करें सेफ्टी की तो सेफ्टी इस कार का मेजर फैक्टर है, क्योंकि इसमें आपको 5 स्टार की ग्लोबल एनकेप सेफ्टी रेटिंग देखने को मिलती है जो कि बहुत ही बढ़िया है। Reverse camera, reverse parking sensors, ABS और ईबीडी भी आपको इस कार में देखने को मिल जाता है। बात करो कोई फीचर्स के अंदर से तो अंदर आपको मिलता है सेवन इंच का infotainment system, cruise control, eco और सिटी मोड भी मिल जाते हैं जो कि ड्राइव मोड्स है। ट्रैक्शन प्रो मोड भी आपको इस कार में मिलता है और डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले भी आपको इस कार में देखने को मिल जाता है। आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल तरीके से बैठकर राइड कर लोगे, आपको इस कार में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और अगर बात करें इस कार के माइलेज की तो आप इस कार से अराउंड 18 से 20 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। बाकी अगर मैं कहूँ तो अगर आपको कार लेना है और आपको अपनी सेफ्टी को देखना है तो आप बिल्कुल टाटा पंच की तरफ जा सकते हो। नंबर फाइव पर आती है निशान मैग्नाइट। देखा जाए तो इस कार को भी बहुत से लोग पसंद करते हैं क्योंकि इस कार का जो लुक्स है वो प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा है। मतलब कम दाम में आपको ये गाड़ी मिल जाती है, छः लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको ग्यारह लाख रुपए का एक्स शोरूम देखने को मिल जाता है। लुक्स की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया, लुक्स इस कार का बेस्ट पार्ट है। लोगों को ये गाड़ी लुक्स के मामले में बहुत ही पसंद आती है और आपको इस कार में बढ़िया पावर भी देखने को मिलती है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो आपको सेगमेंट के हिसाब से अच्छे खासे इलेक्ट्रिकल्स इस कार में मिल जाते हैं।
इंजन की बात करें तो आपको दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं। पहला आपको मिलता है वन लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन और दूसरा आपको मिल जाता है वन लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन। तो आप अपने हिसाब से इंजन सेलेक्ट कर सकते हो। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और टर्बो में आपको सीवीटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो अराउंड 20 से 23 के तक का माइलेज आप निशान मैग्नाइट से निकाल सकते हो, जो कि बहुत ही बढ़िया माइलेज है। कार की सेफ्टी की बात करें तो डुअल एयरबैग्स मिल जाते हैं, थ्री सिक्सटी डिग्री का कैमरा भी मिलता है, हिल स्टार्ट असिस्ट आपको मिल जाता है और ई भी आपको इस कार में देखने को मिल जाता है। कार के इंटीरियर के फीचर्स की बात करें तो आपको 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, wireless phone charger, 7 inch digital driver display, auto AC with rear AC vents और पीछे आपको यूएसबी पोर्ट भी देखने को मिल जाते हैं। आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल तरीके से बैठकर राइड कर लोगे और आपको बूट स्पेस भी इस कार में ठीक ठाक मिल जाती है। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है और आपको एकदम प्रीमियम लुकिंग कार चाहिए तो आप बिल्कुल इस कार की तरफ भी जा सकते हो। आप इसको सदा के लिए चला सकते हो, सालों साल ये गाड़ी चलेगी। नंबर सिक्स पर आती है रेनॉल्ट काइगर। ये भी दोस्तों मैग्नाइट की तरह ही एक कॉम्पैक्ट एसयूवी है और इस कार को भी बहुत से लोग पसंद करते हैं। इस कार की प्राइसिंग की बात करें तो 6.50 लाख रुपीस ये गाड़ी चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल वो आपको 11.23 लाख रुपीस का एक्स शोरूम देखने को मिल जाता है। कार के जो लुक्स है वो बहुत ही तगड़े हैं और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो विजिबिलिटी है वो भी बहुत ही शानदार है। किसी की भी कंप्लेंट इसको लेकर नहीं आई है। जो रोड विजिबिलिटी है वो बहुत ही शानदार है। अगर बात करें इस कार के इंजन की तो आपको दो इंजन देखने को मिलते हैं। पहला आपको मिलता है वन लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन और दूसरा आपको मिल जाता है वन लीटर का turbo petrol engine. Five speed के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको अवेलेबल हो जाती है और अगर आप सीबीटी लेते हो तो आपको वो टर्बो में देखने को मिल जाता है। कार के माइलेज की बात करें तो 20 से 22 के एम पी एल तक का माइलेज आप रेनॉल्ट की काइगर से निकाल सकते हो। कार के फीचर्स की बात करें तो इंटीरियर में आपको 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, चार एयरबैग्स आपको इस कार में मिल जाते हैं, seven inch digital driver display आपको देखने को मिल जाता है और 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल तरीके से बैठ कर राइड कर लोगे। छोटी फैमिली है, चार से पाँच लोग हैं तो आप बिल्कुल इस कार को प्रेफर कर सकते हो। इस कार की जो बिल्ड क्वालिटी वो भी बहुत ही अच्छी है और जो बूट स्पेस है कार है वो भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। डैशबोर्ड की फिट एंड फिनिशिंग भी अच्छी है, कोई भी किसी भी तरीके की कंजूसी यहाँ पर रेनॉल्ट कंपनी ने इस कार में नहीं की है। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट थोड़ा सा और ज़्यादा है तो आप बिल्कुल इस कार की तरफ भी जा सकते हो। तो आप कमेंट करके बताओ कि आप इन छः कार्स में से कौन सी कार को लेना पसंद करोगे अपनी फैमिली के लिए। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.